हेलो गाईज, विल्कम टू अचीव आईएस माई नेम ही जायूश मेठी इस वीडियो में हम इंटरनेशनल ओगनाईजेशन्स जो कि पिसले 6 महीने में न्यूज में रहे हैं उनका पार्ट टू डिसकस कर रहे जा रहे हैं इस वीडियो की पीडियेफ आपको हमारी टेलिग्राम चनल पे मिल जाएगी अचीव आई है इस पे लेकिन पीडियेफ में जितना कंटेंट होगा वो इस वीडियो का केवल 10% होगा क्योंकि मैं इस वीडियो में आपको ना केवल फिल्म्स के परस्पेक्टिव से बलकि मेंस का परस्पेक्टिव से भी आपको और्गनाजेशन कवर करवाऊंगा चलिए बिनादेरी के शुरू करते हैं बात करते हैं UNRWA UNRWA Q News में 2019 में इंडिया ने 5 मिलियन डॉलर्स कंट्रिब्यूट करने का फैसला किया है इस एजेंसी को इसका फुल फॉर्म है UNRWA रिलीफ और वर्क्स एजेंसी फोर पलेस्टाइन डिफ्यूजी इन दी नियर इस्ट 2016 में ये बजट हमारा जो हम इसको देते थे 1.25 मिलियन डॉलर्स था 2018 में 5 मिलियन डॉलर्स हमने कर दिया है कफी अच्छी बात है रिलीफ और ऊवन्डवलप्न एजेंसी है 1949 में यह थी और यह ओनली यजेंसी है जो कि किसी पट्टकुलर एरिया से काम करती है पट्टकुलर एरिया की refugees पर यह काम करती है जैसे कि आप देखेंगे कि Palestine की refugees पर उनकी तरफ dedicated है है और UNHCR Human Rights Human Commission जो राइट्स वाला है UN का उससे काफी सेपरेट है ये UNHR से काफी सेपरेट है ये और ये जेंसी वैसे इसके Operations 1950 में स्टार्ट हुए थे और Establish 1949 में हो गई थी Basically जवरत क्या पड़ी थी इसकी 1948 में अरब इस्रेली कॉन्फिक्ट हुआ था उसके बाद से UN United Nations General Assembly ने इसको Establish कि रिलीफ फरक्स और जो डिरेक्ट लीफ है जो प्रवाइड करवाई जाएंगी Basically funding कहा से आती ये funding आपने देखा जिस तरही किसी इंडिया ने pledge कि 5 मिलियन डॉलर साम इसको देंगे वैसे और भी contributions आते रहते हैं voluntary UN member states की तरफ से और कभी कभी United Nations के regular budget की तरफ से भी आ जाते हैं जो कि staffing cost में काम आते हैं जो कि staff वगरा deploy करने में काम आते हैं अच्छा इसके means के perspective से इसके challenges पढ़ लेते हैं देखो challenges यह है कि पैसा तो आ रहा है इसके पास लेकिन काफी difficult financial situation से यह जूज रहा है क्योंकि donor जो base है वो बहुत limited है बहुत ज़्यादा पैसा इसके पास है नहीं अभी इससे क्या होता है कि जो इसकी ability है services को provide services provide करने की refugees के लिए education health और कई तरह की चीज़े वो नहीं कर पाती है और officials पे staff पे corruption के और कई मामले सामने आते हैं UNISA United Nations Convention on International Settlement Agreements बहुत important है इस convention को adapt किया गया था 2018 में United Nations General Assembly ने 2018 में इसको adapt किया था इसको Singapore Convention on Mediation भी कहते है Singapore Convention on Mediation basically क्या काम होता है जैसे हमारे foreign investors होते हैं जो हमाई देश में invest करते हैं अगर वो dispute में किसी में फस जाते हैं या कोई dispute निकल के आता है तो convention help करता है उनकी Mediation करता है ठीक है उनकी नहीं करता बीच में आपके सकते intermediary बनके आता है dispute sol करने के लिए अब जैसे इसके फाइदे बहुत है क्योंकि जो हमारी investors होंगे जो बहार से invest करेंगे वो confidence बढ़ जाएगा कि India ने इस convention को sign कर लिया इससे हमारा जो पैसा है वो secure रहेगा और कोई dispute में कर फस जाएगे तो ढंक से जो है an alternative dispute resolution जो हमारा चल रहा है वो भी उसके हिसाब से बिलकुल यह सई चीज है क्योंकि alternative dispute resolution है उसकी कदम में उसके रास्ते पे बहुत ही अच्छा यह कदम है Eastern Economic Forum इसकी बात कर लेते हैं देखो PM Modi ने अभी हाली में Chief Gust का पद का जो उसको invitation accept किया Eastern Economic Forum में जो की व्लादीवोस्तक में हुआ था Eastern Economic Forum व्लादीवोस्तक में अभी इसकी meeting थी जो की बुलाई गई थी Russian President व्लादीमिर पुतिन के द्वारा अब यह हुई तो September 5 में थी लेकिन मैं आपको 6 मन्त के करेंट फिर करवा रहा हूँ इस वज़े से मैं स्टार्टिंग से ले रहा हूँ इसलिए आपको बताना बढ़ रहा है तो ऐसे ज़्यादा important नहीं है यह लेकिन इतना आप याद रखना कि इसको establish किया गया था Russian Federation के President जो है वहांके व्लादीमिर पुतिन ने 2015 में और हर साल होता है इसकी summit होती है हर साल होती है फोरम हर साल होता है इसका व्लादी वोस्तोक में जो की रुशिया की eastern side में और यह बहुत important, important इसलिए है क्योंकि इसके उपर एक तो यह WTO का dispute settlement system है जिसके हम बात कर रहे है तो हुआ क्या रहा है कि जो इसकी seats है वो vacant पड़ी है जो इनमें officers होते हैं जो staff होते हैं उनकी seats भर नहीं दे है और USA obstruct कर रहा है seats को fill करने में तो यह dispute settlement system अखिर है क्या, देखो dispute settlement system की अगर मैं बात करूँ तो एक mechanism है जिससे trade disputes को soul किया जा सकता है member states के बीच में अब यह political negotiation का भी रास्ता अपनाता है और adjudication भी अपनाता है dispute resolution के लिए इसका उदय कहां से हुआ मतलब इसका इतिहास क्या कहता है इसका इतिहास है कि यह आया है उर्विग्यों जो round negotiations हुए थे 1986 और 1994 में जिससे आपका WTO भी निकला था तो यह WTO का dispute settlement जो system है वो कुछ नहीं बस यह settlement system है जिससे dispute dispute solve किया जाता है member states के बिच में कोई dispute हो तो उसको solve कर देते हैं कुछ principles भी है इसके लेकिन यह कुछ principles आप देख सकते हैं बाकी dispute settlement जो यह body है main अगर मैं बात करूँ तो यह general council है WTO का dispute settlement body है ना इसका dispute settlement system है वो WTO की general council है जो की highest decision making body भी है और dispute settlement body के तोर पे मिलती है तो decision भी यह लेती है dispute भी solve करती है शुरू में यह political body थी अब नहीं essentially काम तो political body के रूप में करती है लेकिन कभी कभी dispute settlement system का भी यह काम कर लेती है है appellate body appellate body यह दूसरी body ठीक है यह seven member permanent organ है जो की appeal लेता है जैसे अपने dispute settlement system है अगर उसमें कोई party खुश नहीं होती है तो वो इस appellate body में appeal कर सकती seven member permanent organ है इसके जो members है वो चार year के लिए चार साल के लिए आते है साथ member रहते हैं इसमें चार साल के लिए ठीक है साथ member चार साल के लिए यह आपको याद रखना है अब तक अगर मैं बात करूं चोविस साल की function में इसके पास 500 शिकायते आई है और काफी अच्छी इसकी compliance rate भी रही है कभी 90% तक इसकी compliance rate रही है जो की बहुत कम है रहती है stability provide करने की कोशिश करता है rule based multilateral trading system provide करने कोशिश करता है और काफी जरूरी है इसका इसका जो purpose है वो भी अच्छा है और लेकिन अगर इसकी seats fulfill नहीं होगी तो यह dysfunctional हो जाएंगी यानि काम की नहीं रह जाएंगी इसलिए इसके members को appoint होना करना जरूरी है असी ऐं के बात करते हैं असी एक असे के अबारे में अपने बहुत बार पढ़ बी लिया होगा आरसी पी के concept में आरसी पी से लेटेट जो भी current affairs पेसे लेकिन इसमें मैं पार्टिकुलर्ली इंडिया आसिया की बात करने जारों आर्सीपी इसमें बीच में नहीं लारा मैं आसी आर्सीपी आसिया के गर मैं बात करूं जो जीओ पोलेटिकल एकनोमिक और्गनाइजेशन है नहीं जोब कंट्री इसका है डकारत इंडोनेशिया मैं JESSama में लेकिन इसको याद रख ले ना जाकारत इंडोनेशिया में मलेशिया फिलिपिन symbols था कि ओड़ ओ बाकी Bruney बुरुनेई जुड़ गया इसके साथ कमबोडिया जुड़ गया लाओस जुड़ गया मयमार जुड़ गया वितनाम जुड़ गया ठीक है 1967 में याया था दस मेंबर कंट्रीज है फाउंडिंग मेंबर या दखलो इंडोनेशिया मलेशिया फिलिपिन सिंगापूर अच्छा आसिया के बारे मैं कुछ बता देता हूं देखो आसिया इंडिया का फॉर्ट लार्जेस ट्रेडिंग पार्टनर है और कभी करीब 80 बिलियन डॉलर की बीच का ट्रेड है इंडिया और आसिया का आला कि ट्रेड डेफिशिट हमारा ही है इसके साथ हिस्ट्री अग की बात करू तो इंडिया आसिया फ्रीटेड एग्रिमेंट साइन हुआ था यह बहुत इंपोर्टेंट है बैंकोक में साइन हुआ था ठीक है इंडिया आसिया फ्रीटेड एग्रिमेंट 2009 में साइन हुआ था 2017 में इसके 25 साल हमारी जो पार्टनर्शिप है वो हो गई इंड डायलोग पार्टनर बनके अब फ्री टेड एग्रिमेंट इसके साथ हुआ तो इसके फायदे हुए कि नहीं हुए देखो फ्री टेड एग्रिमेंट हमने किया 2009 में था उसके प्योजिटिव इंपेक्स निकल के तो है क्योंकि हमने थाइलेंड कंबोडी और विटनाम जैसी कं सब्सक्राइब काफी तरीके से बड़ा नेगेटिव इंपेक्ट जब देखते हैं जब आपका यह आता है कि जो ट्रेड डेफिशिट है वो काफी ज्यादा है और हमारी इंडिया की मैनिफेक्ट्रिंग उसको भी काफी एडवर्सली इंपेक्ट हुआ इस से इसलिए इंड इंडिया एक तरफ तो माइक इंडिया कंपेंड चला के जोब जनरेट कर निकोश कर रहे लेकिन आसिया की वजह से हमारी मैनिफेक्ट्रिंग में काफी ज्यादा लोस हुआ है और ट्रेड डेफिशिट है तो यह आपको समनना पड़ेगा बाकी इसकी जो पोटेंशिल हमार करता है कि फ्री हो इंडो पैसिफिक ओपन हो इसको प्रमोट करने की कोशिश करता है क्वाड हाली में इसका डायलोग भी हुआ था अब क्वाड की में बात करूँ तो यह इनफॉर्मल है गुरूप फॉर्मल नहीं है यह चीज़ आपको याद रखने है हाला कि होता जा रहा है नुएटेड़ स्टेट्स जापान और श्रील इंडे के बीच में यह एक ग्रूपिंग है ठीक है अब क्वाड जो है अगर आप देखें तो यह स्टार्ट तो ऐसे तो दो चार पांच में हो गया था लेकिन डायलोग पुरी तरीके से इनिशेट करने वाले थे जापान के शिंजो आबे 2007 में इन्होंने शुरू किया था और फिर 2017 में पूरी तरीके से यह रिवाइव हो गया था इसिया समीट सुईती इनमें जो चार मेंबर्स थे इन्होंने इसको रिजोइन कर लिया कुल्ड मिला के अगर आप देखें तो 2007 में डायलोग शुरू तो हुआ था अच्छी तरीके से और कंट्री का नाम याद रखी है अब मेंस के परस्पेक्टिव से इसकी सिग्निफिकेंस क्या है देखो इंडो पैसिफिक जो रीजन है उसमें अगर चाइना जिस तरीके से राइस कर रहा है इंडियन ओशियन देख लो इंडो पैसिफिक तो इंडिया को इंडियन ओशिन की वज़े से होता है और जापान को तो होता ही और यूनेटेट स्टेट्स के लिए चाइना तो खत्रा ही तो हम चारों का एक कॉमन अब्जेक्टिव ही हो सकता है कि हम चाइना को यो कंटेन करके रख सकते हैं दूसरी बात एक जो चीज हम चारों को साथ में लेती है दूसरी वो है लोकतंत्र डेमोकरेसी हम चारों डेमोकरेसी है तो चारों इस तरीकें से आगे भढ़ सकते हैं और जो हमारी एकसेसाई gi基本 dieses kolay इस मिलिक्ट्री की वह भी होती है का चाइना के लिए कौंटर करने के लिए यह बहुत तो एक अची ची इंडिया प्लैटफॉर्म है इंडिया के लिए कि वो अपनी बाते रख सकता है अपने एस्पिरेशन से रख सकता है एक टिस्ट पॉलिसी इंडिया की जो है आगे बढ़ेगी इससे इंडिया का रोल भी कफी जदा बढ़ता जाएगा और इंडिया आराम से चाइना को कई सेक एशी प्रोसेस्समें हमारी इंपोर्टैंस भी बढ़ती जाएगि चैलेंजी तो चाइना का है मतलब हम वने हमने देखा कि क्वार्ड का सिगनिफिकेंस इंडिया के लिए अच्छा है चारो मेंबर के लिए प्लिए लेकिन चैलेंज यह कि इंडिया फॉर्मली यह नहीं कह देता है क्योंकि मिन्ट्रेट differenti को इसे को नियुकि को इसे करने में लगए तो एक तरीके से प्रोग्रेसच कही है मतलब अभी इस प мешक अभी इंक्या कि क्या प्रियरेटीज है और हाला कि धीरी धीरी एक नहीं डाइमेंशन ही एक्वाइर कर रहे है तो इंपोटेंस तो बहुत है इंडिया का फूचर रोल भी काफी जादा इसमें पोटेंशल नजर आ रहा है तो देखते हैं अब इंडो पैसिफिक बिजनीस फोरम जो है ऐसे किये जा सकते हैं और एंडिया कर सकता है कि इंडिया चाइन इसलिए भी यह क्योंकि आपको पता है कि चाइना के साथ हमारे लेशन किस तरीके से आगे बढ़ रहे है जी जिंग भी भारत आये थे तो इंडिया चाइना टिजिक एकनोमिक डायलोग क्या है कि बाइले लोग है इंडिया और चाइना के बीच में बेसिकली हमारी जो प्लैनिंग बो कोमन प्लैटफॉर्म और भी है तो यह जो वर्ड दिख रहा है को इसके जगह आएगा अधर तो और भी इंडिया चाइना एकनोमी कॉमर्शिल प्लैटफॉर्म्स हैं जैसे कि आपका जोइंट इकनोमी ग्रूप हो गया तो धानकना यह चीज अलग है इंडो जोइंट इंडो अधर देशों के कॉमर्श मिनिस्टर दूसरा हमरा डवलप्मेंट डिसेर सेंटर डायलोग और फैनेंशियल डायलोग है जो कि हमारे तो Economic Affairs की जो Department उसके Secretary और वहाँ चाइना की Minister of Finance के Vice Minister तो ये आपको इतना याद नहीं रखना हाला कि केवल मेंस के perspective से कौंकों से platform से याप याद रख सकते हैं बाकि ये इंडो चाइना जो Strategic Economic Dialogue के 2010 में शुरू हुआ था ये आपको याद रखना है बाकि चाइना से अगर मैं बात करूँ तो देखो हमने जो है चाइना के साथ फुल फ्लेश्ट बालेटरल टेड दुनीस सो बांड में में ही अचीव किये डवल टेक्सेजन एगरिमेंट उनीस सो चोराण में में आया और 2003 में हमने एक दूसरे को ट्रेड प्रिफरेंस देने की शुरुआत कर दी बैंकोग एगरिमेंट के जरिये और एक टाइम था जब हमारी जीडिपी बहुत एक्वल थी तो चाइना इंडिया की एकनोमिक रिलेशन की मैं बात करूँ तो चाइना इंडिया का लाजेस टेडिंग पार्टनर है हाला कि डेफिशिट करीब 50 बिलियन डॉलर का हमारा चाइना के साथ इन्वेस्टमेंट चाइना हमारा ची तरीके से कर रहा है ट्रेड डेफिशिट हमारा घटेगा और काफी चीज़ हमारे स्टार्टप्स के लिए काफी अची चीज़ होगी और चाइना के बैंक्स के ब्रांचेज भी हमारे देश में खुल रहे हैं और हैं तो एकनोमिक रिलेशन अच्छा है एफडियाई भी चाइना अच्छा जो और इंडिया के इकनोमिक रिलेशन की बात करूँ तो आपको पता है देखो पहली बात तो चाइना जिस तरीके से एक तो बी आ रही है यह तो बेल्ट एंड रोड इनिशेटीव यह तो चैलेंज है यह तो आपको पता है दूसरी बात चाइना की जो प्रेटेक्शनिस पोल बस्ते सिंसेय्ट है इसें आपके से समको जंक से नहीं देता बाकी हमारे देश में दिक्ट यह तो चैना की दिक्कत है हमार देश में आनो क्लेशिटीशन चैलेंज काफी जयादा है यानि चाइना जो है दोनों country के लिए इंडो चाइना एक्रोमिक रिलेशनिस भी बहतर हो सकती है उतनी ही रहेगी एश्या के लिए अच्छा रहेगा और दोनों के लिए अच्छा रहेगा अब जैसे इंडिया के लिए advantage है कि IT सेक्टर हो गया जो हमारा काफी अच्छ है जो हम चाइना में जाके export कर सकते हैं काफी चाइदा चीज़ें वहाँ पर कर सकते हैं तो इंडिया के लिए भी potential है चाइना के लिए भी potential है हाला कि challenges मैंने आपको बता दिये trade imbalance market assets issues और एक regulatory environment नहीं है इनको सबको address करना पड़ेगा बस एक atmosphere हमको चाहिए confidence का ताकि हम दोनों आपस में मिलके ढंक से काम कर सकें और एक दूसरे के साथ economic relation भड़ा सकें तो guys यह थी आच की हमारी दूसरी वीडियो दूसरा पार्ट आने वाले पार्ट भी आपको बता दिये जाएंगे वीडियो प्लोड कर दी जाएगी थैंक्स वर वाचिंग जै हिंद वीडियो कैसी लगी कमेंट बोक्स में लिखिए धन्यवाद आप सभी का